नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे option selling के अंदर margin कैसे इंक्रीज करें, यानी आप लोग ऐसे कहिए कम पैसों में आप लोग कैसे option selling कर सकते हैं, या फिर आप लोग कॉल सेल करने के बाद में अगर आप लोग पुट सेल करते हो उसके विपरीत में तो आपको कितना अमाउंट चाहिए होगा। option selling में कॉल पे आपको कितना अमाउंट चाहिए होता है सेलिंग में, और पुट में आपको कितना अमाउंट चाहिए होता है, सारी बातें इस video में हम लोग देखने वाले हैं। एंड आप लोग अपने पैसे को, यानी आपने जो फंड ऐड कर रखा है उसको आप लोग कैसे इंक्रीज कर सकते हैं ऑप्शन को सेल करके, और अगर आप लोग विपरीत साइड से आप लोग सेल करना चाहते हैं या फिर आप लोग लॉट इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप लोग कैसे कर सकते हैं, इस video में हम लोग देखने वाले हैं। तो video में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नए video का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे zerodha kite का यूज़ कर रहा हूँ, आपके पास में अकाउंट नहीं है तो video के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट इसका अकाउंट ओपन करने का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली आप लोग ओपन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे दोस्तों, मैं यहाँ पे देखिए आपको अपनी प्रोफाइल में दिखाता हूँ। इस पे हम लोग क्लिक करेंगे नीचे की साइड में प्रोफाइल के सेक्शन पे। उसके बाद में हम लोग यहाँ पे फंड के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। फंड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आप लोग यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, मेरे पास में जो अवेलेबल कैश है चार लाख सत्रह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये के आसपास में मेरे पास में अवेलेबल यहाँ पे फंड है दोस्तों। और इसमें से मैंने यहाँ पे देखिए यूज़ किया है एक लाख बारह हज़ार छः सौ पंद्रह रुपये के आसपास में। और मैंने ये जो दोस्तों यूज़ किया है फंड, आप लोग देखेंगे मैंने एक कॉल सेल किया है इक्कीस हज़ार आठ सौ का निफ्टी में मैंने एक कॉल सेल किया है आठ रुपये के आसपास में। तो इसमें मेरे को यहाँ पे देखिए पेमेंट कितना पड़, करना पड़ा है, एक लाख बारह हज़ार के आसपास में मेरे को यहाँ पे इसमें पेमेंट करना पड़ा है। अब देखिए दोस्तों मेरे पास में चार लाख सत्रह हज़ार दो सौ सत्तासी रुपये के आसपास में है। अगर आपके पास में एक लाख बारह हज़ार थे तो आप लोग कॉल सेल कर सकते थे, बट अगर आप लोग विपरीत में पुट सेल करना चाहते हैं तो आपको कितना अमाउंट चाहिए, इसके लिए हम लोग यहाँ पे देखिए कोई भी एक पुट को हम लोग यहाँ पे क्लिक करके देखते हैं। जैसे कि आप लोग देखेंगे दोस्तों 21,550 का पुट है दोस्तों और ये छः रुपये के आसपास में ट्रेड कर रहा है। मैं इसको यहाँ पे देखिए सेल के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। इस सेल के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड में देखिए margin देखने को मिल रहा है छब्बीस हज़ार सात सौ चौहत्तर रुपये। यानी मैंने कॉल सेल किया था तब मेरे को एक लाख बारह हज़ार रुपये के आसपास में पे करना पड़ा है, बट मैं यहाँ पे पुट सेल कर रहा हूँ तो मेरे को यहाँ पे छब्बीस हज़ार के आसपास में पेमेंट करना पड़ रहा है। तो इसका मतलब है दोस्तों अगर आप लोग कोई भी एक पोजीशन बनाते हैं, जैसे कि आपने कॉल सेल किया तो उसके विपरीत में आप लोग अगर पुट सेल करोगे तो आपको यहाँ पे margin मिलेगा, यानी आप लोग कम पैसे के साथ में विपरीत वाला जो पुट है वो आप लोग सेल कर सकते हैं। या फिर आप लोग पहले आप लोग पुट सेल करते, जैसे कि आपने पुट सेल किया पहले एक लाख के आसपास में आपने पेमेंट किया, उसके विपरीत अगर आप लोग कॉल सेल करते तो आपको यहाँ पे देखिए बीस तीस हज़ार में आपका यहाँ पे कॉल है वो सेल हो जाता है, यानी आपको उसके विपरीत में margin मिलता है, क्योंकि आपकी पोजीशन है वो दोनों साइड हेज हो जाती है, तो आपको यहाँ पे थोड़ा रिस्क है वो थोड़ा सा यहाँ पे कम रहने वाला है। तो इसलिए आपको यहाँ पे सेकंड साइड में इतना अमाउंट आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे दोस्तों देखिए इसको यहाँ पे सेल करता हूँ, स्वाइप टू सेल के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो आपको देखने को मिलेगा मैंने इसको सेल कर दिया है 21,550 के पुट को। अब आप लोग देखेंगे दोस्तों मेरे फंड में तो आप लोगों को देखने को मिलेगा 3,90,000 के आसपास में आपको यहाँ पे पेमेंट देखने को मिल रहा है। तो आप लोग सेम इसी तरीके से अगर आप लोग कोई भी कॉल सेल करते हैं उसके विपरीत में अगर आप लोग पुट सेल करते हैं तो आपको उतना अमाउंट ज़्यादा नहीं चाहिए नहीं चाहिए होगा जो आप लोग कॉल साइड में करते हैं। अब मैं दोस्तों आपको बताता हूँ आप लोग कैसे अपने फंड को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मैंने यहाँ पे एक कॉल सेल किया था और मेरे को यहाँ पे अगर मैं और उसमें लॉट इंक्रीज़ करना चाहता हूँ तो मैं अगर यहाँ पे फंड बढ़ाना चाहता हूँ, मेरे में यहाँ पे पैसे कम पड़ रहे हैं, तो मैं क्या करूँगा दोस्तों कोई भी एक दूर का कॉल बाय कर लूँगा। जैसे कि मैंने 21,800 का कॉल सेल किया था, यहाँ पे 21,800 का कॉल सेल किया था। मैं क्या करूँगा 21,000, मैं यहाँ पे 21,000 नहीं, मैं यहाँ पे 22,000, जैसे कि दो बाईस हज़ार दो सौ का दूर का 400-500 पॉइंट दूर का मैं यहाँ पे कॉल है वो कोई भी यहाँ पे बाई कर लूँगा। तो कॉल मैंने यहाँ पे देखिए ऐड कर लिया दोस्तों, 0.45 पैसे का है। मैं इस पे बाई के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। बाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में देखिए दोस्तों जीरो पॉइंट पैंतालीस पैसे, इसमें सिर्फ मेरा यहाँ पे देखिए पेमेंट कितना लगेगा, मेरा पेमेंट सिर्फ और सिर्फ बाईस पॉइंट पचास पैसे लगेगा। चार्ज ज़रूर लगेगा इसमें यहाँ पे तेईस रुपये के आसपास में। और यहाँ पे देखिए टोटल मेरे को यहाँ पे सौ रुपये के आसपास में पेमेंट कर, करना पड़ेगा अगर मैं इसको बाई सेल करूँगा टोटल। तो मैं इसको एक बार यहाँ पे बाई कर लेता हूँ। मैं आपको एक लोट के अंदर बता रहा हूँ दोस्तों, आप लोग अपने हिसाब से लोट ज़्यादा इंक्रीज़ करोगे तो आप लोग क्वांटिटी को यहाँ पे ज़्यादा करके चेक कर सकते हैं। मैंने एक लोट बाई किया दोस्तों। अब आप लोग देखेंगे अभी फिलहाल मेरे अकाउंट में कितना पैसा था, 3,90,000 के आसपास में था। मैंने एक लोट बाई किया है। अब मैं यहाँ पे देखिए फिर से यहाँ पे देखिए मैं पुट सेल, वो सेल करना चाहता हूँ कॉल इक्कीस हज़ार आठ सौ कॉल के सेल के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो आप लोग देखेंगे उतना अमाउंट मेरे को यहाँ पे कॉल साइड में नहीं चाहिए होगा जितना मेरे को पहले चाहिए था। अगर मैं दोबारा से एक कॉल को सेल करता तो मेरे को यहाँ पे 1 लाख के आसपास में पेमेंट चाहिए होता, बट मैंने एक कॉल बाई कर लिया है, उसके बाद में मैं कॉल सेल कर रहा हूँ तो मेरे को यहाँ पे अमाउंट है वो थोड़ा सा कम देना पड़ रहा है, 36,400 के आसपास में देना पड़ रहा है। इसके विपरीत दोस्तों अगर मैं यहाँ पे देखिए पुट सेल करूँगा, जैसे कि मैं यहाँ पे इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास का मैंने एक पुट सेल किया था, मैं फिर से इसको सेल करूंगा, मैं यहाँ पे सेल करूंगा तो आप लोग देखेंगे मेरे को यहाँ पे जो अमाउंट पे करना पड़ रहा है 1,18,000 के आसपास में पे करना पड़ रहा है। अगर मैं इसको कम करना चाहता हूँ, 1,18,000 अगर मैं पे नहीं करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, विपरीत में कोई भी एक पुट में दूर का बाई कर लूँगा। 21,550 का मैं पुट सेल करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पे कोई भी 400-500 पॉइंट दूर का 21,000, जैसे कि मैं यहाँ पे 21,000 का मैं यहाँ पे पुट है वो बाई कर लूँगा। जितना आप लोग अगर थोड़ा सा अंदर का करोगे तो आपको उतना ही कम अमाउंट है वो यहाँ पे पे करना पड़ेगा margin के तौर पे। तो आप, मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा दूर का कर रहा हूँ तो मेरे को यहाँ पे छत्तीस हज़ार पे करने पड़ रहे थे। तो आप लोग देखेंगे एक लाख अठारह हज़ार पुट में आपको पे करने पड़ रहे हैं। अब मैं यहाँ पे देखिए, अगर मैं यहाँ पे बाय कोई भी पुट बाई करके उसके बाद में अगर मैं यहाँ पे करता हूँ इसको, तो मेरे को यहाँ पे कम अमाउंट है वो पे करना पड़ेगा, जो मैंने आपको कॉल ऑप्शन को बाई करके और फिर आपको कॉल ऑप्शन सेल करके यहाँ पे दिखाया है दोस्तों। तो इस तरीके से आप लोग अगर कम करना चाहते हैं अपने margin को, तो आप लोग सबसे पहले कॉल सेल करके और आप लोग पुट सेल करोगे तो आपको कम पैसा आपको पे करना पड़ेगा, या फिर आप लोग कॉल बाई करोगे दूर का, जैसे कि आप लोगों ने दूर का कोई भी कॉल ऑप्शन बाई कर लिया, उसके ज़्यादा लोट बाई कर लिए, तो उतने ही लोट आप लोग उसके सेल करोगे तो आपको अमाउंट है वो कम पे करना पड़ेगा। तो आप लोग देखेंगे दोस्तों, मैंने जो भी यहाँ पे देखिए कॉल सेल किया था, एक इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास का किया था, उसमें मैंने फिफ्टी क्वांटिटी थी, इसमें मेरे को यहाँ पे अमाउंट कम पे करना पड़ा। और आप लोग देखेंगे इक्कीस हज़ार आठ सौ का कॉल मैंने जो यहाँ पे शुरू में सेल किया था और इक्कीस हज़ार बाईस हज़ार दो सौ का दूर का मैंने यहाँ पे कॉल सेल किया था। तो इसमें मेरे को यहाँ पे जो अमाउंट है वो सौ रुपये के आसपास में टोटल मेरा लगेगा। बट मैं यहाँ पे अगर फंड यूज़ करना चाहता हूँ, अगर मेरे को यहाँ पे लाख दो लाख यूज़ करना है, फंड लेना है margin के तौर पे, तो मैं यहाँ से है वो बढ़ा सकता हूँ। तो सो आप लोग भी इस तरीके से option selling के अंदर margin है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। फिर भी आपको कोई भी डाउट है दोस्तों तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं। तो इस video में बस इतना ही। video आपको पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए video के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।